बाकी बड़े उम्र के लोग अलग हैं एक लाख युवक जान गवाते हैं हर साल लापरवा ड्राइविंग के कारण आप सोचिए 25 साल लगते हैं एक बच्चे को पाल कर बढ़ा करने में और 25 सेकिंड में लापरवा ड्राइविंग के कारण वो लाश में बदल जाता है क्या बीटती होगी उस मां के उपर जो अपने जाते हुए बेटे की पीठ देखती है और आते हुए बेटे का मुह नहीं देख पाती हैं आप लोग क्या सोचते हैं अगर आप अपनी पावर दिखाना चाते हैं तो मिलखा सिंग की तरह तेज दोड़िये या कि आप निरत चोपड़ा की तरह देवेंदर जाजडिया की तरह आप तेज भाला फैंकिये मोटर साइकल का कान मरोडने में या तेज गती से कार भगाने में कोई कोई बहादूरी नहीं होती अगर आप सोचते हैं कि आप बड़े हैंडसम और डैशिंग दिखते हैं तेज गाड़ी भगाते हुए आप डैशिंग हैंडसम नहीं दिखते आप लापरवा दिखते हैं आप बेपरवा दिखते हैं आप बेवकूफ दिखते हैं इसलिए कम से कम सड़क पर जब भी गाड़ी चलाएं आप ध्यान से गाड़ी चलाएं आपकी जिंदगी आपके माता-पिता की भी है एक छोटी सी चीज और कहना चाहती हूँ हमारे की जिन्दगी बनाने में और उसके बाद दुक्का विशह है बड़ा पीडा दायक सीन में कई जगे देखती हूं कि एक माबाप मेहनत करते हुए हातों में आईटन पढ़ जाते हैं एडियां फट जाती हैं कपड़े मेले फट जाते हैं और उसके बाद जब बेटे को पड़ होती हैं में रही लेकिन इजत से रोटी नहीं मिल रहे हैं इस चीज़ को बदलने की ज़रुत है माबाप मैं आप से कहती हूँ जैसी भी परीस्थिति होती है माता पिता आपको राजकुमार की तरह पालते हैं आपकी इडिधी है जैसी आपकी हैसियत हैं च потребाने में उनको एक छोटी सी लास्ट बात जो मैं कह रही हूँ बेटियों को समझदार बनाईए बेटियों को बेटा मत बनाईए क्योंकि बेटे तो लापरवा होते हैं बेटियों को समझदार बेटी बनाईए जब वो घर से बाहर जाती है तो उसको समझाईए कि वो साथ अपने घर की इज़त ले करके जाती है बेटियों को समझाईए कि कैसे लोग मिठी मिठी बातों का जाल लेकर शिकारियों की तरह से घूमते हैं और अपनी बेटी को संसकार दीजिए कि वो जिस घर में जाए अपने सास ससूर की सेवा करे आजकल मैंने नया ट्रेंड देखा है बेटियां मा मम्मी की तो बहुत चिंता करती है लेकिन सास की चिंता नहीं करती है ये गलत चीज है औरत घर की धूरी होती है अगर व्रद्द लोगों की चिंता नहीं करेंगे तो हमारे वृद्ध लोगों को सुरक्षा कैसे मिलेगी, उन्हें सम्मान कैसे मिलेगा, इनकी जिन्दगी खुश कैसे होगी इसलिए कोई भी कौम तभी आगे बढ़ती है, जब वो संसकारवान हो, जब वो मेहनती हो, जब वो शिक्षा पर ध्यान दे, हमने ये सब किया है, मैं आपको बधाई देती हूँ